Welcome dear friends, उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक होंगे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है volcanoes. Volcanoes रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनते हैं हम आज वो इस वीडियो में करेंगे। याद रखना ये जो volcanoes हैं world Geography का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो हम करते हैं स्टार्ट आज क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है आपकी स्क्रीन पे, which is the largest active volcano on earth. तो आपको बताना है हमारे अर्थ के ऊपर सबसे बड़ा एक्टिव वॉल्केनो कौन सा है। तीन सेकंड है आपके पास। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी पार्ट, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, Mauna Loa in the United States. अब देखते हैं मैप में कि ये मोना ल्यू जो है ये कहाँ पर है। मोना ल्यू जो है यहाँ पर आप अगर आपने हवाई आइलैंड का नाम सुना होगा, H A W I I का नाम सुना होगा, जो कि प्रेजेंटली जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंडर आता है, वहाँ पर ये जो सबसे बड़ा आइलैंड है मोना ल्यू वो वहाँ पर मौजूद है। अब थोड़ा सा नीचे जाएंगे, आपको मैं दिखाऊंगा मैप पे, यहाँ पर ये जो ये जो मोना ल्यू है यहाँ पर आप देख सकते हो कितना जो है लावा निकल के आता है, पूरा का पूरा दरिया जैसा लगता है। तो अब हम चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the ancient Italian town of Pompeii was buried by which volcano. दोस्तों अगर आपने पंपी का नाम सुना होगा जो कि एंशिएंट टाउन है इटली का, जो कि आज से तकरीबन 2000 साल पहले की बात है, जब ये टाउन जो है एक वॉल्केनो की जो जो वॉल्केनो माउंटेन होता है उसने इसको इस टाउन को पूरा डिस्ट्रॉय किया है। तो आपको बताना है उस वॉल्केनो का नाम क्या है, वो कौन सा माउंटेन था। तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर बी पार्ट करेक्ट हो जाता है, माउंट विसुवियस यहाँ पर करेक्ट हो जाता है जो कि इटली में है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ रेमिनेंट्स मौजूद हैं इस टाउन की। यहाँ पर इसके पीछे आप देख सकते हो ये है माउंट विसुवियस माउंटेन है जो कि बहुत ही बड़ा वॉल्केनो माउंटेन है। और थोड़ा सा नीचे जाएंगे हम, यहाँ पर आप देख सकते हो कहाँ पर है, ये रहा आपकी इटली, इस साइड में आप देखो ये मेडिटेरियन सी, तो यहाँ पर ये जो एग्जैक्टली माउंट विसुवियस लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारी स्क्रीन पे, which is the biggest type of volcano. आपने अगर वॉल्केनो के टाइप्स पढ़े होंगे तो आपको पता होगा वॉल्केनो के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाता है वो हो जाता है स्ट्रेटो वॉल्केनो, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं वॉल्केनो की, यहाँ पर आप देख सकते हो सिंडर कोन वॉल्केनो होता है, कंपोजिट वॉल्केनो जिसको स्ट्रेटो वॉल्केनो भी कहते हैं, इसी तरह शील्ड वॉल्केनो होते हैं, लावा डोम्स वॉल्केनो होते हैं। ये जो होता है ना ये कोन शेप्ड होता है, ये भी ऑलमोस्ट कोन शेप्ड ही होता है, लेकिन ये बहुत ही बड़ा होता है। ओके, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, the rings of fire an area with high concentration of active volcano is located in. अगर आपने रिंग्स ऑफ फायर का नाम सुना होगा तो आपको बताना है ये किस ओशन में है। यहाँ पर सबसे ज्यादा यानी कि बहुत ही ज्यादा यहाँ पर वॉल्केनो एक्टिविटी डेली बेस पे होती है, तो आपको बताना ये कहाँ पे है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर पैसिफिक ओशन। पैसिफिक ओशन में आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने आपको मैप में दिखा रखा है, यहाँ पर ये जो लकीर है, ये जो रेड कलर की लकीर है, ये है रिंग्स ऑफ फायर, यानी कि ये जो एरिया है ना यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा volcanoes एक्टिविटी होती रहती है कंटिन्यूअसली, तो इसलिए इसका नाम है rings of fire. Pacific Ocean आपको याद रखना है। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट एमसीक्यू है Nyiragongo volcano is located in. आपको बताना है ये volcanoes कहां पे है दोस्तों। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर कॉन्गो। अब यहाँ पर थोड़ा सा देखते हैं, देख लीजिए ये जो निरंगोंगा volcanoes है कितना बड़ा है और बहुत ही यहाँ पर यहाँ पर इसमें लावा उगलता रहता है, यानी कि एक्टिव है। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट एमसीक्यू है which is the tallest active volcano in Europe. Europe का आपको बताना है टॉलेस्ट और एक्टिव volcanoes कौन सा है। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी पॉट, यहाँ पर माउंट इटना यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ये रही आपकी इटली, यहाँ पर है ये जो माउंट इटना है, सिलिसी यहाँ पर जो आइलैंड है तो यहाँ पर इसी के ऊपर है इटना, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ओके, इटना देख सकते हो कहाँ पे है। तो नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट एमसीक्यू है Mount Krakatoa is located in which country. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक किस्म का ये बहुत ही मैं कहूँगा बड़ा जो volcanoes माउंटेन है, आपको बताना है किस कंट्री में लोकेटेड है। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इंडोनेशिया, बिल्कुल ए पार्ट यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। दोस्तों नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं हम, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। Which is the oldest volcano in the world. आपको बताना है दुनिया का सबसे पुराना ओल्डेस्ट जो कि हमारी जमीन पे आज भी मौजूद है कौन सा है। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर माउंट इटना, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। और दोस्तों ये जो इटना माउंटेन है ना, ये ऑलमोस्ट साढ़े तीन लाख ईयर ओल्ड है, यानी कि बहुत ही पुराना माउंटेन है ये। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। ये देख लीजिए सबसे पहले यहाँ पर इटना की तस्वीर है, यहाँ पर आप देख लीजिए ड्रोन की तस्वीर है, आप देख सकते हो कितना बड़ा और कितना पुराना दिखता है। तो नेक्स्ट एमसीक्यू है यहाँ पर which sorry what is the youngest volcano in the world. यहाँ पर विच होना चाहिए, which is the youngest volcano यहाँ पर कौन सा आपको बताना है कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है यहाँ पर बी पॉट यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, पेरिक्यूटिन यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। और ये कहाँ पर है, ये मैक्सिको सिटी है, मैक्सिको में एग्जैक्टली लोकेटेड है। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। Which country have largest number of active volcanoes. याद रखना दोस्तों एक्टिव volcanoes की बात कर रहे हैं, सबसे ज्यादा कहां पे है, किस कंट्री में है, आपको बताना है। इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सबसे ज्यादा यहाँ पर एक्टिव volcanoes हैं। और अगर ओवरऑल बात की करें चाहे एक्टिव या डोरमेंट, फिर तो यूएसए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, लेकिन एक्टिव volcanoes की बात करें तो यहाँ पर इंडोनेशिया में सबसे ज्यादा volcanoes हैं। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है which where is the sorry where is the world most active volcano. आपको बताना है सबसे ज्यादा। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। Where is the world most active volcano. आपको बताना है कहां पे है ये वर्ल्ड मोस्ट एक्टिव volcanoes कहां पे है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट है वो है किलियायू, यहाँ पर सी पॉट यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, आपको नाम याद रखना पड़ेगा। तो ये जगह ऐसी है जहां पर सबसे ज्यादा ये प्लेस जो है हवाई में है, यहाँ पर सबसे ज्यादा एक्टिव volcanoes होते हैं।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरह चलते हैं हम दोस्तों। What is the name of the most famous volcano in Japan? Japan का सबसे जो फेमस वॉल्केनो है उसका नाम बताना है आपको। आपने बहुत बार सुना भी होगा। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी पॉट, माउंट फ्यूजी आपने सुना होगा। तो यहाँ पर आप मैप में भी, सॉरी तस्वीर में भी देख सकते हो कि कितना बड़ा और कितना यहाँ पर खूबसूरत वॉल्केनो दिखता है। नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। Which island of India has the only active volcano in India? तो आपको बताना है, आपको पता भी होगा यहाँ पर इसका जो डायरेक्टली करेक्ट आंसर है वो है बैरन आइलैंड, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की साइड में आपको मिलेगा बैरन आइलैंड, वहाँ पर ये आइलैंड मौजूद है, वहाँ पर ये वॉल्केनो भी मौजूद है। The tallest volcano in our solar system in is located in which planet? अब यहाँ पर सोलर सिस्टम की बात आ रही है तो आपको बताना है हमारे सोलर सिस्टम में सबसे टॉलेस्ट जो वॉल्केनो है किस प्लेनेट के ऊपर है। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मार्स पे। मार्स पे जो सबसे बड़ा यहाँ पर सबसे बड़ा जो वॉल्केनो है उसका नाम है ओलंपस मोन्स, यहाँ पर उसका नाम है। तस्वीर में आप देख सकते हो, ये जो आपने बहुत बार मार्स की तस्वीर देखी होंगी, ये बहुत ज़्यादा बड़ा है। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर 21 किलोमीटर ये ऊंचा है, यानी कि टॉल है, बहुत ही बड़ा है ये मार्स पे। ऑलमोस्ट अगर हम बात करें ये 3 गुना लंबा है, यहाँ पर 3 गुना बड़ा है माउंट एवरेस्ट से, तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा माउंटेन है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। Where does the term volcano comes from? Okay, तो आपको बताना है ये जो वॉल्केनो टर्म है कहाँ से निकली है। तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर सी पॉट, यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। द एंशिएंट रोम गॉड जो था नेम वॉल्कन उसका नाम था, वहीं से ये टर्म निकल गई है। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू रिलेटेड volcanoes. तो इसके साथ ही दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और साथ में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching dear friends.